UP के झांसी में होमगार्ड के DIG Sanjeev Shukla को Suspend कर दिया गया है। उन्होंने अफसरों के WhatsApp group पर अपने विभाग की तबादला नीति को लेकर कथित तौर पर कुछ सवाल उठाए थे। इसी के बाद उनके ऊपर अनुशासनात्मक कार्रवाई की गई है। होमगार्ड विभाग की ओर से इसे आचरण नियमावली के तहत हुई कार्रवाई बताया गया है। 11 जुलाई को होमगार्ड विभाग में कई कमांडेंट्स के ट्रांसफर हुए थे। ऐसे आरोप हैं कि इन तबादलों को लेकर WhatsApp group पर संजीव शुक्ला ने सवाल किए। उन्होंने ट्रांसफर नीति को गलत बताया था। आज तक संवाददाता संतोष शर्मा की रिपोर्ट के मुताबिक संजीव शुक्ला की ओर से WhatsApp group पर भेजे गए मैसेज के बारे में बताया जाता है कि उसका छियासी अफसरों ने समर्थन किया था, जबकि 11 अफसरों ने ट्रांसफर को सही ठहराया था। इस ग्रुप में कुल सत्तानवे अफसर जुड़े हुए हैं। संजीव शुक्ला के मैसेज के बाद ग्रुप में जमकर बहस हुई। सूत्रों ने दावा किया कि संजीव ने अपने मैसेज में लंबे वक्त से एक ही जगह पर जमे कमांडेंट और एसएसओ पर सवाल उठाए थे। अमर उजाला की रिपोर्ट के मुताबिक शुक्ला का कहना था कि सत्र में ना तो डीजी स्तर से ट्रांसफर किए गए हैं और ना ही शासन स्तर से। ऐसे में कई जिलों में तो चार साल से भी अधिक समय से एक ही कमांडेंट तैनात है। शुक्ला ने ऐसे अधिकारियों के ट्रांसफर की मांग की थी। डीआईजी शुक्ला ने होमगार्ड अधिकारियों को आधिकारिक WhatsApp group पर जो मैसेज शेयर किए थे, उसी के बाद विभाग ने कार्रवाई की। उन्हें आचरण नियमावली के तहत दोषी पाते हुए निलंबित कर दिया गया। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक अपर मुख्य सचिव होमगार्ड अनिल कुमार ने इस कार्रवाई की पुष्टि की। संजीव पर यह भी आरोप है कि उन्होंने अपने साथियों को भड़काने की कोशिश की, ट्रांसफर्स को लेकर मीडिया से भी बातचीत की। होमगार्ड के लखनऊ मुख्यालय में तैनात deputy commandant general Ranjit Singh ने फोन पर The Lallantop से बात की। उन्होंने पुष्टि करते हुए बताया कि डीआईजी झांसी के निलंबन की कार्रवाई आचरण नियमावली के तहत की गई है। उन्होंने कहा, वैसे तो शासन ही इस पर कोई टिप्पणी कर सकता है, लेकिन मैं अपनी ओर से केवल यही कहना चाहता हूं कि जिन अधिकारियों का ट्रांसफर किया गया था उन्हें इससे कोई आपत्ति नहीं थी। दूसरी बात ये कि अगर किसी को कोई परेशानी है तो वह सीधे अपनी बात अपने अधिकारी के माध्यम से विभाग तक पहुंचा सकता है। विभाग उस पर उचित कार्रवाई करता है। लेकिन अगर कोई खुद को लोगों की आवाज उठाने वाला बताकर ट्रांसफर को गलत बताने लगे तो यह विभागीय आचरण नहीं है। ट्रांसफर पोस्टिंग शासन के अधिकार क्षेत्र में होते हैं। आपको बता दें कि संजीव शुक्ला करीब डेढ़ साल पहले तक अयोध्या में मंडलीय कमांडेंट होमगार्ड के पद पर तैनात थे। इसके बाद उनको डीआईजी होमगार्ड के पद पर प्रमोट किया गया था और झांसी में तैनाती मिली थी। तब से वे झांसी में ही तैनात हैं। आपके लिए खबर लिखी हमारे साथी वरुण ने। मेरा नाम है दिव्यांशी। देखते रहिए The Lallantop. शुक्रिया।